हेलो गाइस, एजुकेशन हब में आपका स्वागत है। कंफ्यूजिंग वर्ड्स का हमारा सेशन चल रहे हैं और आज हमारा सेशन है CW6। तो पीछे वाले जो सेशन है प्लीज़ उसके लिए मुझे कुछ कमेंट्स डालिए या कुछ लाइक या जो भी है प्लीज़ मुझे करिए, ताकि मुझे पता चले कि जो मैं बना रही हूँ, जो मैं कर रही हूँ, उसमें कुछ प्रॉब्लम है या क्या कोई कमी है या अच्छा कर रही हूँ, तो प्लीज़ उसके लिए भी, क्योंकि मोटिवेट जब हम किसी को करते हैं तो वो आगे बढ़ने का और प्रयास करता है, नहीं तो वो नीचे की तरफ फिर वापस होता जाता है। तो ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं अपना कंफ्यूजिंग वर्ड का सिक्स्थ सेशन। चलिए देखिए, सबसे पहला है बेनिफिशियल और बेनिफिशेंट। देखिए बेनिफिशेंट जो है वो क्या है, एक नाउन है जो ये बता रहा है कि जो पर्सन है वो क्या है, दयालु है, बेनिफिशिएंट है, मतलब इम्पोर्टेंट है। एक वो जो पर्सन है वो क्या है, एक नाउन जो है वो इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट क्या है, मतलब दयालु है। ये उसकी दयालुता को बारे में बताता है कि जो पर्सन है वो दयालु है, यानी नाउन है ये, ठीक है। और बेनिफिशियल क्या है, ये ये बता रहा है कि वो क्या है, मतलब वो का उसका काम क्या है, उस वो वर्ब बता रहे हैं यहाँ पे कि वो क्या है, उपयोगी है। हम मतलब जैसे ये एग्जांपल दिया हुआ है, healthy food is beneficial for health. यहाँ पर क्या बता रहे हैं कि जो हेल्दी फूड है वो क्या है, हमारी हेल्थ के लिए क्या है, बेनिफिशियल है, यानी उपयोगी है। तो यहाँ पर उसकी इंपॉर्टेंस बताई जा रही है और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है वो बताया जा रहा है। Ashoka was a beneficent king, कि अशोका जो थे वो क्या थे, एक दयालु किंग थे, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद है बिसाइड और बिसाइड्स। देखिए बिसाइड से मतलब क्या होता है, बिसाइड जो होता है वो होता है क्लोज टू और नेक्स्ट टू, मतलब जो हमारे साथ बैठा हो उसको बोला जाता है बिसाइड, ठीक है। जैसे कि ये एग्जांपल देखिए, Lisa is beside John. Lisa जो है वो किसके बिसाइड है, मतलब किसके साथ है, जॉन के, ठीक है। अब आगे देखिए, Lisa has many friends besides John. अब बिसाइड्स हो गया, अभी एस भी लग गया, एस का मतलब ज़्यादा से है कि अभी तक तो था कि वो सिर्फ जॉन के ही साथ है, अब वो क्या कहते हैं कि बिसाइड्स जॉन, कि वो जॉन के साथ साथ अपने और फ्रेंड के साथ भी है, यानी इन एडिशन टू। यहाँ पर क्या है, एडिशन की बात हो रही है कि एक में तो थी ही वो पहले, लेकिन उसके साथ साथ एडिशन में भी और फ्रेंड्स के साथ जुड़ी हुई है, ठीक है। तो एग्जाम्पल देख लीजिए, he sat beside her father, sorry यहाँ पर हर नहीं आएगा, हिज आएगा, his father, ये गलत है, हिज होना चाहिए यहाँ, हिज क्यों होना चाहिए, क्योंकि ही है, ही तो ही के लिए क्या लगता है, मतलब बॉय से रिलेटेड है तो ही के लिए हिज लगेगा, और अगर शी होता तो हर लगता। तो he sat beside his father, वह क्या है, कहाँ बैठा है, अपने फादर के साथ बैठा है, अपने फादर के क्लोज बैठा है या फादर से नेक्स्ट बैठा है, ठीक है। और बिसाइड्स का मतलब क्या है, she is learning French besides English, कि वह फ्रेंच के साथ साथ इंग्लिश भी सीख रही है। तो ऑल्सो है यहाँ पर कि एक तो चीज़ सीख ही रही है, उसके साथ साथ दूसरा काम भी कर रही है, एडिशन में और काम भी चल रहा है, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद क्या है? बॉर्न। बॉर्न दोनों वर्ड बॉर्न है, ठीक है, लेकिन इसमें ई लगा हुआ एक्स्ट्रा है और इसमें नहीं है। तो ये बॉर्न आपको पता है किससे होता है, मतलब क्या है, पैदा होने से है, टेक बर्थ जन्म लेना। और ये बॉर्न जो है वो है कैरीड से, मतलब संभालना, किसी चीज़ को कैरी करना, ठीक है। एग्जाम्पल देख लीजिए, the dead body was borne by his friends, की जो डेड बॉडी है वो किसके द्वारा उठाई गई थी, उसके फ्रेंड्स के द्वारा उठाई गई थी, कैरी की गई थी। जैसे अब ये बच्चा देखिए, इसकी मदर ने इसको कैरी किया हुआ है, उठाया हुआ है, ठीक है। और बॉर्न मतलब टेक बर्थ यानी जन्म लेना। Riya was born in Kartik hospital at Hisar, कि रिया जो है वो कहाँ पैदा हुई, कार्तिक हॉस्पिटल में पैदा हुई। तो यहाँ पर बॉर्न का मतलब पैदा होने से है और यहाँ पर उठाने से है। अब ये बच्चा क्या है, ये बॉर्न हुआ हुआ है और ये उठाया हुआ है यानी कैरी किया हुआ है, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद है कास्ट। कास्ट में भी यहाँ पर ई एक्स्ट्रा लगा हुआ है। ये वाली कास्ट जो है वो जाति से रिलेटेड है, क्लास ऑफ सोसाइटी यानी सोसाइटी ने अपनी अपनी क्लास बनाई हुई है कि कौन कौन सी कास्ट के लोग हमारी सोसाइटी में हैं। इन एंशियंट टाइम्स, पुराने टाइम में people were divided into different caste, की पीपल जो है वो किसमें डिवाइडेड थे, डिफरेंट डिफरेंट कास्ट में डिवाइड थे according to their work they did. जो वो काम करते थे उसके अकॉर्डिंग उनको कास्ट में डिवाइड किया हुआ था, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो अलग अलग कास्ट में डिवाइड किया हुआ था उनके काम के अकॉर्डिंग जो वो काम करते थे। और ये कास्ट जो है वो फेंकना से रिलेटेड है, मतलब जिस चीज़ को आप आपके यूज़ में नहीं है उस चीज़ को आप फेंक रहे हो, डिस्पेंस कर रहे हो, इन्फ्यूज़ कर रहे हो, डिस्कार्ड कर रहे हो, मतलब जो चीज़ आप यूज़ नहीं करते उनको आप एक तरह से साइड कर रहे हो, मतलब हटा रहे हो कि नहीं अब ये पुरानी हो चुकी है, इसको अलग कर दें। We cast away old clothes and buy new ones, कहते हैं कि हम अपने पुराने क्लोथ्स को क्या करते हैं, कास्ट अवे यानी थ्रो कर देते हैं, इन्फ्यूज़ करते हैं, डिस्पेंस कर देते हैं, डिस्कार्ड कर देते हैं, एंड बाय न्यू वंस और नए कपड़ों को खरीदते हैं, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद है सिमिट्री। अब देखिए यहाँ पर सिमिट्री में क्या है, सी ई है और यहाँ पर एस वाई एम है। यहाँ पर सिमिट्री से मतलब है कब्रिस्तान, जहाँ पर कब्र बनाई जाती है, बरियल प्लेस बोला जाता है जिसको। The dead body was taken to the cemetery for burial, मतलब जिसको जना जलाने के लिए जहाँ पर कब्रिस्तान में क्या कर दिया जाता है, दफनाने के लिए लिया जाता है। तो ये क्या है, कब्रिस्तान से रिलेटेड है। और ये वाली सिमेट्री जो है वो समरूपता से रिलेटेड है, मतलब किसी चीज़ के जो साइज़ है उसकी समरूपता, मतलब एक पार्टीशन जो है वो सेम होता है। अगर यहाँ पर एक पार्ट है तो यहाँ पर भी एक ही होगा। समानता जो है वो समरूपता देखी जाती है उसके रूप में। समरूपता से मतलब क्या है, रूप में समरूपता देखी जाती है, समान देखा जाता है। क्वालिटी ऑफ हार्मनी और बैलेंस इन साइज और डिज़ाइन, डिज़ाइन और साइज में क्या देखा जाता है, बैलेंस देखा जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, the symmetry of the Taj Mahal is immensely pleasing to the eyes, कि ताजमहल की जो सिमेट्री है ना वो क्या है, अपनी आँखों के लिए एक बहुत ही अच्छी मतलब प्लीजिंग माइंड दिखाती है। वो बहुत ही देखो इसकी वो देखिए सिमेट्री देखिए आप कि जो यहाँ पर है वैसा ही यहाँ है सेम, यानी इसकी पार्टीशन जो की गई है वो दोनों तरफ से सेम है, इधर भी जो हिस्सा है वैसा ही इधर भी है। तो सिमेट्री जो है वो बिल्कुल सेम है, इक्वल है साइज़ में, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद आ जाता है करियर, करियर और कैरियर दो तरीके से है। करियर क्या है, जो हमारा व्यवसाय है, हमारा वोकेशन है, जो हम काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड है, प्रोफेशन से रिलेटेड है करियर, ठीक है। यहाँ पर ये करियर की सोच कर रहा है और यहाँ पर ये कैरियर, कैरियर मतलब बोझा उठाना, किसी चीज़ को, आ, किसी चीज़ को क्या करना, कैरी करना। That one carries, जो एक पर्सन कैरी करता है वो तो क्या है, कैरियर। आपने देखा होगा जो हमारी जो साइकिल में होती है उसके पीछे भी हमारा कैरियर लगा होता है, वो क्या करता है, हमारा सामान ही तो उठाता है, कैरी करता है वो। और ये जो करियर है वो क्या हमारे प्रोफेशन से रिलेटेड है। If we want to make a good career, अगर हम एक अच्छा करियर चाहते हैं, we must work, तो हमें क्या करना होगा, वर्क करना होगा। The goods were taken to the destination on public carrier, कि जो गुड्स है वो क्या है, डेस्टिनेशन तक पहुँच गए हैं, कहाँ पर कैसे रखे गए हैं, ऑन पब्लिक कैरियर से, मतलब पब्लिक कैरियर के द्वारा पर उठाए गए हैं, कि उनके डेस्टिनेशन पर पहुँचा दिए गए हैं। उसके बाद है कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंट में देखिए दो कॉन्फिडेंट दोनों ही है, यहाँ पर ई है, यहाँ पर ए है, ठीक है। ई से आपको पता है कि कॉन्फिडेंट जो है ये निश्चित है, श्योर है, मतलब हम बिल्कुल पक्के हैं कि हाँ ये तो ऐसे ही होगा, श्योरिटी है यहाँ पर हमारी। जैसे कि ये देखो, ये श्योर कर रही है, निश्चित है कि हाँ राइट है, बिल्कुल ठीक है, मैं श्योर कर रही हूँ। और ये कॉन्फिडेंट जो है वो है राज बताने वाला, यानी one who shares a secret, जो क्या करता है अपने शेयर सीक्रेट को बता देता है। ये देखो अब इसको बता रहा है कि हाँ क्या बात हुई थी। तो जो ये है सीक्रेट को कि मतलब पोल खोल रहा है, तो ये क्या है, कॉन्फिडेंट ये वाला है। और ये कॉन्फिडेंट क्या श्योरिटी को बता रहा है। I am very confident of my friend success in the interview, कि मैं बहुत पूरी तरह से श्योर हूँ मेरी फ्रेंड के सक्सेस के बारे में जो इंटरव्यू में होगी, ठीक है। और दूसरा क्या, Vansh is confident now Dinesh is the arch enemy of his mentor, कि यहाँ पर क्या है उसका राज खोला जा रहा है कि दिनेश जो है वो क्या है, क्या है अपने मेंटर का बहुत पुराना ऐसा आ, मतलब पुराना क्या है, एक एनिमी है, बहुत ही तेज एनिमी है। तो यहाँ पर क्या है उसका सीक्रेट, उसकी पोल खोली जा रही है, ठीक है। उसके बाद क्या है, अलाउड, अलाउड और एक है अलाउड। यहाँ देखो दोनों ही अलाउड हैं, लेकिन यहाँ पर लाउड है, एल ओ यू डी लगा हुआ है। लाउड लाउड से मतलब आपको पता है तेज बोलना यानी ऊँचा बोलना, लाउडली। और यहाँ पर अलाउड से मतलब सहमति से है, अलाउ करना, किसी चीज़ को परमिट दे देना, स्वीकृति देना, ठीक है। अब ये देखो ये क्या है, अलाउड है। We like to read aloud, हमें क्या है पढ़ना जो है तेज पढ़ना चाहिए, पढ़ना अच्छा लगता है। अलाउड क्या, स्मोकिंग is allowed here, कह रहे हैं कि स्मोकिंग जो यहाँ पर अलाउड है। तो यहाँ पर आज्ञा दी जा रही है, किसी चीज़ को परमिट दी जा रही है कि हाँ तुम कर सकते हो, और यहाँ पर तेज बोलने के लिए, तेज रीड करने के लिए बताया गया है। तो स्पीक अलाउड प्लीज़, और I allowed him to go home, कि मैं तुम्हें घर जाने के लिए अलाउ करता हूँ, परमिट देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारी थी सी डब्ल्यू की सिक्स्थ वीडियो, सिक्स सेशन था हमारा, जिसमें हमने फोर्टी एट तक कवर कर लिए हैं, हंड्रेड तक हम इनको कवर करेंगे, फिर हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पर बढ़ जाएँगे। तो अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए, और प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिए। कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए ताकि इसको, इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट लाई जा सके।